हेलो फ्रेंड्स, Bitiya Cooking में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको मटर पनीर की बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी सब्ज़ी बनाना बताएंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो देखिए, हमने ये कढ़ाई रख दी है, इसमें हमने ऑयल डाल दिया है दो से तीन चम्मच के करीब, और ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। जब तक कि हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसमें पनीर ऐड करेंगे और पनीर को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हल्का सा ब्राउन कलर होने तक हमें पनीर को अच्छे से फ्राई करना है और बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें इसको फ्राई करना है। हाई फ्लेम बिल्कुल नहीं करना है। हाई फ्लेम करेंगे तो ये अच्छे से नहीं पकेगा, इसलिए हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक हमें इसको इसी तरीके से पका लेना है। तो आप देख सकते हैं हल्का सा ब्राउन कलर हो चुका है, तो थोड़ा सा और सेक लेंगे हम इसे और अच्छे से फ्राई करेंगे, जिससे कि ये हमारा बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी मटर पनीर की सब्ज़ी बनकर रेडी होगी। जिससे कि तो देखिए इस तरीके से हमें इसको मीडियम फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करना है। तो देखिए ये हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो इसको निकाल लेते हैं हम पनीर को। तो इस तरीके से ये हमने सारे पनीर को निकाल कर रेडी कर लिया है और ऑयल को हम कम कर लिया है। तो देखिए हमने इसमें लिए लौंग, काली मिर्च, जीरा, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची और इन सबको मसालों को हमने इस तेल में डाल दिया है, क्योंकि तेल हमारा पहले से गर्म था। और इसके बाद एक चुटकी हींग, तो इसको अच्छे से होने देते हैं। उसके बाद दो लंबी लंबी कटी हुई हरी मिर्ची, एक मिनट तक हम अपनी हरी मिर्ची को सेकेंगे। और हरी मिर्ची को सेकने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे अपना अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट। तो हम ये अदरक, लहसुन, प्याज का पेस्ट डाल रहे हैं और इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसको अच्छे से पकाना है। तो देखिए जब तक इसका ब्राउन कलर नहीं हो जाता, जब तक कि हमें इसको पकाना है और मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम इसको तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। तो तीन से चार मिनट के बाद कुछ इस तरीके का आपको नज़र आएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये हमारा मसाला सिक कर रेडी हो चुका है। तो अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए हमारे ये सूखे मसाले हैं, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच नमक। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले सकते हैं। और एक मिनट तक इसी तरीके से प्याज के मसाले में मिक्स करते हुए हमें सेक लेना है। और ये कटोरी हमने जो मसाले की थी वही धोकर इसमें पानी ऐड किया है। और इस तरीके से मसाले को मिक्स करते हुए एक से दो मिनट के लिए इसको अच्छे से सेकना है।
जब तक इस पर ऊपर इस तरीके से ऑयल ना दिखने लगे, जब तक कि हमारा मसाला पकता नहीं है। और उसके बाद हमें दो से तीन मिनट के बाद टमाटर ऐड करना है। फिर से हमें मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से पका लेना है। तो इस तरीके से हम इसको और पका लेंगे। तो देखिए ये हमने अच्छे से पका लिए है इसको, जब तक हमारे टमाटर नहीं गल जाते। तो इस तरीके से हमें इसके टमाटर गलने तक मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से पकाते रहना है। बीच बीच में चलाते रहना, नहीं तो मसाला नीचे से लग जाएगा और सब्ज़ी हमारी टेस्टी नहीं बनेगी। तो देखिए इस तरीके से चलाते हुए हमें पकाते रहना है। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप हमारी पूरी वीडियो को देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। हम बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी मटर पनीर की सब्ज़ी बनाकर रेडी करेंगे। तो देखिए अब हम इसमें सबसे पहले मटर डालेंगे और मटर को हमें दो से तीन मिनट के लिए इसी तरीके से इसमें मसाले में सेकना है। दो से तीन मिनट तक सेकना है हमें, मीडियम फ्लेम पर ही, हाई फ्लेम नहीं करनी है अभी। तो देखिए इसको मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। हाई फ्लेम मत करना अभी, नहीं तो सारा मसाले का पानी जो है वो सूख जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरीके से हमें चलाते हुए इसको अच्छे से सेकना है फिर मटर को। और मटर को ऐसे सेकने से क्या है ना, हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी बनती है। तो देखिए इस तरीके से हमें बीच बीच में चलाते रहना है। तो इसी तरीके से जिस तरीके से हम चला चला के सेक रहे हैं, आपको भी उसी तरीके से सेकना है। और अब इसके बाद हम पनीर ऐड कर देंगे और पनीर को भी हम लगभग दो से तीन मिनट तक इसी तरीके से मिक्स करते हुए और चलाते हुए सेकेंगे, मसाले में भूंज लेंगे। तो इस तरीके से हमें इसको अच्छे से भूनना है मसाले में और इसी तरीके से हमें इसको अच्छे से सेक लेना है। तो हमें इसको भी दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर इसी तरीके से सेकना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसको अच्छे से सेकना है। तो फ्रेंड्स, अगर कि आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और लास्ट तक ज़रूर देखें, जिससे कि आपकी कोई भी सब्ज़ी बनाने के तरीका मिस्टेक ना हो, आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और अमेजिंग सी बने। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने इसको तीन से चार मिनट तक हम इसको इसी तरीके से सेक रहे हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर, हमने बिल्कुल भी हाई फ्लेम नहीं करी है, मीडियम फ्लेम पर ही हमने इसको सेक सेक रहे हैं। हाई फ्लेम नहीं करनी है और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसको अच्छे से सेकेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम इसको अच्छे से सेकते रहेंगे जब तक हमारे चार से पाँच मिनट नहीं हो जाते। तो देखिए कुछ इसका इस तरीके का टेक्सचर हो जाएगा, आप देख सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हमें बीच बीच में चलाते हुए सेकना है। ऐसा नहीं है कि आप छोड़ दें, नहीं तो नीचे से जल जाएगी हमारी सब्ज़ी। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे। चार से पाँच गिलास हमने इसमें पानी डाल दिया है। और अब हमें हाई फ्लेम कर देना है। जब हाई फ्लेम करके इसको अच्छे से पकने देंगे तो देखिए इसको हम अच्छे से पकाएंगे। तो हाई फ्लेम कर देना है। हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसको हाई फ्लेम करके पकने देंगे। तो देखिए ये हमारी अच्छे से सब्ज़ी खदकने लगी है। तो इसको अब खदकने लगी है तो मीडियम फ्लेम कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसका पानी को अच्छे से पकाना है। आप पानी अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं कि आपको कितनी पतली और गाढ़ी सब्ज़ी चाहिए, तो उसी हिसाब से। तो देखिए हमने इसमें पानी डाला है चार से पाँच गिलास और मीडियम फ्लेम पर हम इसको अच्छे से पकने देंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो को आप पूरा देखें, लास्ट तक देखें और अपने फ्रेंड्स को और रिश्तेदारों को सबको शेयर करें वीडियो को। तो देखिए हमने अच्छे से इसको खदका लिए चार से पाँच मिनट तक। पाँच मिनट के बाद कुछ इस तरीके की हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं ये ऊपर से तेल तेल सा आ गया है, मतलब हमारी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी अमेजिंग सी बनकर रेडी हो गई है। गैस को ऑफ कर दिया है और इसमें हमने धनिया ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स देखिए ये हमारी सब्ज़ी बहुत ही अमेजिंग सी बनकर रेडी हो चुकी है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं धनिया को। तो प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। So thank you friends.